वीडियो रहता है। हाँ, नहीं मेरे को नहीं चाहिए। ऐसे। गाइस, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं nilofer Shaikh and welcome back again to my channel. So आज है मेरा birthday और मैं पहनने वाली हूँ ये क्यूट सा टॉप। देखो, birthday ना सबका सबके लिए स्पेशल होता है, ऑब्वियसली मेरे लिए भी है। और जैसे कि मैंने हमेशा कहा है कि I am not a party type person, लेकिन मैं बहुत खुश होती हूँ इस दिन ये सोच के कि अल्लाह ने मुझे ना बहुत कुछ नवाजा है। अगर मैं एक अच्छी लाइफ पार्टनर की बात करूँ, एक हेल्दी लाइफस्टाइल की बात करूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुश हूँ अपनी ज़िंदगी में। और उतना ये भी सच है कि मैं बुढ़ापे की तरफ एक कदम और आगे बढ़ चुकी हूँ। सो, इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए I feel कि मुझे अभी अपनी और ज़्यादा केयर करनी चाहिए, अपनी स्किन को लेकर, अपनी बॉडी को लेकर। और इस दिन ना, यानी जिस दिन birthday होता है उस दिन ट्राई करें कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रेयर करें, आप जो भी रिलीजन के हो। अब मैं यहाँ ऑन कैमरा बता नहीं सकती, वरना लोग कहेंगे कि भाई आ, ये शो ऑफ हो रहा है। वैसे भी अब बैड कमेंट्स मेरे वीडियो पे आने लगे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करें। जैसे कि इस दिन हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं और बड़ों की दुआएं लेते हैं, इंजॉय करते हैं अपने डे को। तो ये सब चीज़ें करते रहे। और हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मेरा एक अच्छा वाला स्किन केयर। फेस वॉश के बाद मैंने आइस क्यूब्स को अप्लाई किया है because face की पफीनेस को भी ये काफ़ी अच्छे से रिड्यूस कर देता है। इसके अलावा स्किन को सूथ करता है, ब्राइटन करता है, पोर्स को क्लॉग करता है। So I love morning icing. तो इसे एक फेशियल की तरह अप्लाई करें on your face at least दो से पाँच मिनट तक का, एंड you can see. अच्छा, मैंने ना मोस्टली ये चीज़ को नोटिस किया है कि birthday वाले दिन बहुत सारे लोग बहुत ही नर्वस होते हैं। और मैंने ना लास्ट ईयर इस चीज़ पे वीडियो बनाई थी, और अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो मेरे प्लेलिस्ट में अभी भी होंगी, चेकआउट करना। और मैंने ये चीज़ खुद से प्रॉमिस की थी कि मैं आने वाले birthday तक अपनी लाइफ में जो अचीव करना चाहती हूँ वो मैं कर लूँगी, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं वो चीज़ कर चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने वो वीडियो भी नहीं देखा है ना तो गो एंड चेकआउट। तो यहाँ पे मैं लेंसेज वेयर करना चाहती थी, बट मैं थोड़ी सी घबराई हुई थी because मुझे डॉक्टर ने लेंसेज को अवॉइड करने के लिए कहा था, और मुझे ऐसा लग रहा था मैं पहनूँ नहीं पहनूँ, बट अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं ना कि अगर आप अच्छा चाहोगे तो चीज़ें अच्छी होंगी। तो मैंने लेंसेज को वियर किया, बट अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरे आइज़ भी are so cool and काफ़ी अच्छे से आ, मैंने इसको वियर कर लिया, मुझे किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई जैसा कि मैं सोच रही थी।
So now अब मैं अप्लाई करूँगी विटामिन सी। जैसे कि मैंने कहा कि विटामिन सी एक टाइम के बाद में स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, तो यहाँ पे मैं डॉट एंड की का विटामिन सी यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे पसंद ही बहुत है because इसका ग्लो काफ़ी अच्छा होता है। तो I apply on my face, my neck और वेट करेंगे दो से तीन मिनट इसके ड्राई होने तक का। विटामिन सी में बहुत पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो स्लो कर देते हैं हमारे स्किन की एजिंग को, ये प्रिवेंट करते हैं सन डैमेज को और इम्प्रूव करते हैं हमारे अपीयरेंस यानी विंकल्स और डार्क स्पॉट्स को और एक्ने को हटाने के लिए। सो डेली यूसेज में इसे ट्राई करें।
So because is a day time तो I am wearing a sunscreen. Sunscreen हम पहले लगा लेंगे, बाद में मेकअप करेंगे, क्योंकि इसको ड्राई होने के लिए भी टाइम जाएगा और हमारा मेकअप भी इजीली हो जाएगा।
सो डर्माटोलॉजिस्ट भी इस चीज़ को कहते हैं कि भाई डेली बेसिस पे सनस्क्रीन को यूज़ करना चाहिए। अगर आप डेली सनस्क्रीन को यूज़ करते हैं ना तो आपको बहुत ही अच्छे वाले बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं आपकी फेस पर। सबसे पहले तो ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है सनबर्न से। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को ना स्किन कैंसर और प्रीमेच्योर एजिंग होने लगती है, ये उसे भी प्रोटेक्ट करता है। तो as a daily basis try करें सनस्क्रीन लगाना। अगर आप घर में हो तो भी सनस्क्रीन लगाएं, अगर आप बाहर जा रहे हो तो it's compulsory कि आप सनस्क्रीन को अप्लाई करें। अब यहाँ पे आपके हाथों और पैरों के लिए आपको अलग से सनस्क्रीन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं जिसमें ऑलरेडी एस पी एफ होता है। हाँ, कम क्वांटिटी में होता है, बट हम इसमें और दो से मतलब और कोई चीज़ मिला के इसे लगा सकते हैं। जैसे कि अभी मुझे मेरे हैंड और लेग्स के लिए चाहिए और मेरे पास बॉडी सनस्क्रीन नहीं है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, जो मेरा नॉर्मल सनस्क्रीन होता है ना, मैंने वही लिया है और इसे मैंने ऐड कर दिया है बॉडी लोशन। और ये मेरे पास जो बॉडी लोशन है वो एवर यूथ का है और इसमें already twenty S P F है, और जो मैंने सनस्क्रीन लगाया है उसमें भी एस पी एफ है, यानी दोनों कंबाइंड हो जाएंगे तो ये ज़्यादा अच्छी क्वांटिटी में एस पी एफ मुझे मिल जाएगा मेरे हैंड और लेग्स के लिए। बहुत सारे लोगों को लगता है कि मेकअप एक धोखा होता है, बट मेरे हिसाब से कि मेकअप हमारी ब्यूटी को और इन्हेंस करता है और चार चांद लगाता है। तो यहाँ पे मैं जो मेरा बेसिक और मेरा जो फेवरेट वाला फाउंडेशन है वो अप्लाई करूँगी। It's a Maybelline Fit Me on my face and neck, और इसे ब्लेंड करूँगी अपनी फिंगर से। I think ये ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड हो जाता है।
So yeah without wasting time मैं यहाँ पे करूँगी ब्रॉन्जिंग, जिससे आ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे ब्रॉन्जिंग काफ़ी अच्छी लगती है। So I bronze my face, my cheek. So now applying a liner. यहाँ पे कॉल काजल यूज़ कर रही हूँ, उसकी हेल्प से मैं बनाऊँगी विंग्स लाइनर, थोड़ा सा थिन वाला जो मेरी आंखों पे ज़्यादा सूट करता है वैसा। सो, यहाँ ये अच्छे से लग गया है। नाउ मैं अप्लाई करूँगी या लिपस्टिक। आ, ये मेरी फेवरेट न्यूड लिपस्टिक है एन वाई बे की और मुझ पर काफ़ी अच्छी लगती है। So I wear it. So मेरे ख्याल से ये गोल्डन वाले इयररिंग्स काफ़ी ज़्यादा जाएंगे इस आउटफिट पे और इस लुक पर, तो मैं ये गोल्डन वाले इयररिंग्स को वियर करूँगी। कैसे लगे मुझे बताना गाइस।
हाय हाय हाय। हम्म, ऐसा लगता है मैं हवा में हूँ।
नहीं देखो, ओह ये धूप। अच्छे लग रहे हो, अच्छे लग रहे हैं। हाँ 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 हाँ।
सो फाइनली हम पहुँचे हैं barbeqeunation. ये मेरे घर से बहुत ही नियर बाय है और मैं तो यहाँ फर्स्ट टाइम I हूँ। मोहसिन हमेशा आते रहते हैं, तो ये मेरा फर्स्ट टाइम है। ये है रिसेप्शन और यहाँ पे हम एंट्री, हमने जो बुकिंग करवाए थे हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। सो, हम लोग अंदर आ चुके हैं और ये रहा हमारा टेबल। तो मैं यहाँ बैठूंगी और मोहसिन बैठेंगे मेरे सामने।
हाँ नहीं, नीचे रिसेप्शन पे रख दीजिए।
देखो यार, ये हम यूट्यूबर्स का भी अलग होता है यार, सारी दुनिया एक तरफ, लेकिन हमको हमारा वीडियो शूट करना होता है। मोहसिन मेरे वीडियो फ़ोटो निकाल रहे थे, बट मैं शूट करने में लगी थी कि कहाँ किस एंगल में मैं रखूँ और कहाँ से शूट अच्छा होगा। और ये जो बात सामने दिख रहा है ना, इसमें वो लोग बारबेक्यू को ग्रिल करते हैं कुछ इस तरह से। तो पहले ये लोग ने थोड़ा सा टेस्ट करने के लिए हमको वेज दिया था। हमने जो मेनू बुक किया था वो नॉन वेज था, बट पहले ये लोग ने जस्ट टेस्ट करने के लिए दिया, जिसमें कॉर्न है, मशरूम है, पनीर है और काफ़ी टेस्टी food था। I love. ये पाइनएप्पल था जो बहुत ही टेस्टी था, यम्मी सा, वाओ।
एक्चुअली वेज में ना सबसे बेस्ट ये है पाइनएप्पल।
हम्म अच्छा, सोयाबीन।
Barbecue signature dish. It's not stomach cover. It's a मैम बोला मशरूम
चलो
मैम ये barbeqeu signature dish, sir Cajun spice burger. Sir ये पीस आपको sir Cajun spice burger, barbeque signature dish. इसमें शमी कबाब मैम, इसमें शमी कबाब और एक पीस सर, सर और एक पीस सिग्नेचर डिश। हाँ जी, टिक्का ये बासा फिश है, बोनलेस पीस है, चिकन टिक्का, सब चिकन और फिश टिक्का। सर ये ऑल बस रेगुलर मैरिनेशन है, एक बार टेस्ट करके देखिए, स्पाइसी लेवल, टेस्ट आपके लिए परफेक्ट है। आपको लग रहा है इसमें कुछ चेंजेस करना है तो
अच्छा, एक्चुअल में जो वहाँ के मैनेजर थे ना, तो वो आके बोल कर जाते थे कि भाई आपको मतलब तीखा चाहिए या टेस्ट में कुछ चेंजेस चाहिए तो आप लोग बोलो, हम वैसे आपको बना के देंगे।
निकालो ना प्रॉन्स।
तो ये काफ़ी अच्छा लगा था मुझे कि अपने टेस्ट के हिसाब से हम खाने का टेस्ट को चेंज करवा सकते हैं।
वो प्रॉन्स है।
तीखा चाहिए तो थोड़ा सा चटपटा चाहिए तो, या फिर आपको थोड़ा फीका लगता है तो तो ये काफ़ी ज़्यादा हम लोग को सेटिस्फेक्शन लग रहा था वहाँ पे। और food are so awesome. वहाँ के प्रॉन्स और फ़िश हमने सबसे ज़्यादा ट्राई किया है और बहुत टेस्टी था। Yes, it's so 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 yummy.
Ma'am ये सीख कबाब है, इसमें सीख कबाब
चटनी पास करो, ग्रीन वाली।
ग्रिल फिश का आइटम सारा अच्छा है।
So my husband is so sweet, वो मुझे बीच बीच में खिला रहे थे, ये टेस्ट कर, ये टेस्ट कर। और ये है रेड लेडी जो हम लोग को एज अ कॉम्प्लीमेंट्री मिला था। ये स्ट्रॉबेरी का एक तरह सा ये जूस है जिसके अंदर स्प्राइट वगैरह होता है एंड सो ऑसम, इतना टेस्टी था वो भी, सीरियसली हमको कॉम्प्लीमेंट्री मिला था। और ये है यहाँ पे विंग्स है जो मुझे इतने खास नहीं लगे तो मैंने इसे नहीं खाया। ओके,
हम्म ऑसम है।
ये भी अच्छा है।
प्रॉन्स।
वेस्ट नहीं।
और देखो ये है मेरा स्ट्रगल, मैं एक हाथ से खाना खा रही हूँ, दूसरे हाथ से मैं फ़ोटो शूट भी कर रही थी, वो एक तरफ से मेरा वीडियो शूट भी चल रहा था और एक ही हाथ से मैं अपने रील्स वगैरह के लिए भी मैं वीडियो शूट करी जा रही थी। खाना खाना तो एक तरफ और साथ में मेरा वीडियो भी चल रहा था। अभी हमारे टेबल पे दो लोग ऐसे वहाँ पे सर्वेंट थे जो फिक्स थे कि हमारे का जो भी खाना पीना है वो देख रहे थे। उसमें से एक ये थे राहुल, नाम तो सुना ही होगा, और एक और एक थे देवेंश करके जो हमारे खाने पीने का ध्यान रख रहे थे, कुछ भी चाहिए तो वो ला के दे रहे थे। और हर टेबल का ये सेम ऐसा ही था। अच्छा, अभी जो हमने खाया है ना वो तो सिर्फ स्टार्टर था, मेन कोर्स तो यहाँ पे है, बट हम लोग ने नहीं खाया मेन कोर्स।
हाँ,
बट जो वहाँ के मैनेजर है,
ये क्या है?
ये चिकन रहेगा मैम, चिकन मुर्गे,
जैसे कि मैं वीडियो शूट कर रही थी तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मुझे हेल्प की दिखाने में कि क्या क्या मेन
लाल
Okay, mutton.
course में था।
Okay
और एक चिकन दम बिरयानी रहेगा मैम। ये हो गया नॉन वेज, इसमें भी है इस साइड में लगा इसमें फिश करी रहेगा, केरला स्टाइल फिश करी और ये एक मसाला करी।
okay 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 and then biryani.
इसमें chicken hot and sour soup रहेगा, सूप ना chicken soup.
Okay, hot and sour soup.
इसे नहीं हो गया सलाद काउंटर है।
Okay
सलाद काउंटर ये सब पूरा full veg main course counter, इसमें वेज बिरयानी,
okay
इसमें प्लेन राइस और साग रहेगा, इसमें नूडल्स और गोभी मंचूरियन है, इसमें मिक्स वेज और पनीर बटर मसाला, इसमें आलू की सब्जी रहेगा और दाल मखनी है, और इसमें वेज में वेज टमाटर सूप रहेगा मैम, इसमें टमाटर सूप।
okay
इस साइड आपके डेजर्ट काउंटर है, red pastry, chocolate pastry, brownie, mix fruit tart, shahi tukda, jelly, cut fruits, chocolate ball and filter. साथ में इस साइड में भी रहेगा, इसमें गुलाब जामुन है, गुलाब जामुन, ये मूंग दाल हलवा में और एक शीर कुरमा रहेगा, और साथ में आइसक्रीम है, वेनिला आ रहा है अभी।
okay, अंगूरी गुलाब जामुन। ओके, उसमें खीर का भी ऑप्शन था, खीर एंड फिरनी। ओके
ये तो सही रहेगा शीर कुरमा ये है।
ओके ठीक है।
आप कुल्फी काउंटर वहाँ पे लाइक।
सो, ये था main menu and dessert.
brownie,
तो हम लोग को स्टार्टर तो जगह पे मिलता है, बट आपको अगर आ, कुछ भी डेजर्ट चाहिए या फिर मेन कोर्स में से कुछ भी चाहिए तो हमें उठकर खुद के हाथ से जितना खाना है हम उतना खा सकते हैं।
ब्राउनी, ये ब्राउनी है। One more, one more
तो मैंने ब्राउनी वगैरह ज़्यादा ट्राई करा और जैसे कि हम लोग ने स्टार्टर बहुत सारा ले लिया था तो उसके बाद में थोड़ा मीठा चाहिए था, तो हम लोग ने मेन कोर्स को स्किप करते हुए डायरेक्टली हमने जंप किया डेजर्ट पर।
and this वो वाला और ये क्या है?
और डेजर्ट बहुत ठीक ठाक थे, इतने ज़्यादा यम्मी नहीं थे जितना अच्छे स्टार्टर थे।
नहीं, उसके लिए अलग से लेंगे। ये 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 शाही टुकड़ा,
तो मैंने सब ट्राई किया, सब काफ़ी अच्छे थे, मतलब ओके ओके था।
शाही टुकड़ा।
ब्रेड में
हम्म हम्म वन मोर। अब वो जेली शॉट क्या है वो भी रख दो, वीडियो बनाने काम आ जाएगा। वो पीछे भी एक है देखो, वो पीछे क्या है?
गुलाब जामुन।
गुलाब जामुन नहीं हो,
हम्म गुलाब जामुन हाँ
गुलाब जामुन नहीं है पापा। Okay I am done. ये फिरनी का क्या है? फिरनी ने वाटरमेलन नहीं चाहिए। फिरनी का क्या सीन है?
वो
लेके आओ। गुलाबो पता नहीं कैसा होगा,
ट्राई करेंगे, एक एक साथ ट्राई करें।
मैं तो फर्स्ट टाइम गई थी तो मुझे आ, समझ नहीं आ रहा था कि आ, कैसा सीन है वहाँ पे, कौन सी चीज़ का। तो हम आस्किंग मोहसिन बार बार के इसका क्या करना है, ये कैसे करना है, तो मोहसिन मुझे गाइड कर रहे थे।
ये रहता है।
ट्राई करो।
हाँ नहीं मेरे को नहीं चाहिए,
मतलब बीन के बिल्डिंग फाइव
सो uh, मुझे पाइनएप्पल चाहिए था तो उन्होंने मुझे पाइनएप्पल भी ला के दिया काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में, और राहुल ने सजेस्ट किया कि चाट मसाला के साथ खाए।
नहीं देखा।
एंड में cake कट हुआ, ये कॉम्प्लीमेंट्री cake था because मेरा बर्थडे था इसलिए, और सारे स्टाफ वहाँ पे था, पीछे happybirtday का गाना लग रहा था, काफ़ी अच्छा मोमेंट था।
Thank you.
Thank you, thank you so much.
So now and में ये कुल्फ़ी वाला तो रह ही गया था, तो मैनेजर ने कहा कि आप ट्राई करो, इनके पास बहुत सारे कुल्फ़ी फ्लेवर्स होते हैं। तो एक पिस्ता और मैंगो वाला हम लोग ने सेलेक्ट किया। अगर आपको चाहे तो ये लोग फालूदा बना के भी दे सकते हैं। सो, इस तरह से वो लोग प्लेट में कट करके देते हैं। You can enjoy, बैठे खाए, काफ़ी अच्छा था, ये भी टेस्टी था, वर्थी था और हम लोग ने काफ़ी इन्जॉय किया। सो, यह ये था हमारा बर्थडे का डे जो काफ़ी ज़्यादा इंजॉयबल गया और खा पी के हम थके हारे पहुँचे हमारे घर। सो मिलते हैं नए वीडियो में गाइस, अल्लाह हाफिज़।